हेलो फ्रेंट्स आई हम एक एकस्प्रेशन को सॉल्व करते हैं question में दिया हुआ है एक under root दिया है और fraction में value दिया है denominator में कुछ decimal में values है denominator में भी कुछ decimal में values है आप इसको closely observe करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो decimal value है यह 3 digit तक है यह भी decimal value 3 digit तक है यह भी decimal value 3 digit है और यह value जो decimal है कितने digit तक है 2 digit तक है उसी तरीके से denominator में यहाँ पे 3 digit है यहाँ पे 4 digit पे decimal है और यहाँ भी 4 digit पे decimal है आप जब total देखेंगे denominator और denominator में places of decimal तो आप देख पाएंगे कि यहाँ भी 11 place तक decimal है तो जो हम first simplification करेंगे वो क्या करेंगे कि हम denominator denominator से decimal हटा देंगे और दोनों में से decimal easily हट भी जाएगा क्यों क्योंकि यहां भी 11 place तक decimal है और यहां भी 11 place तक decimal है तो जो first simplification होगा वो क्या होगा कि हमने decimal हटा दिया आप जो value बची वो क्या होगी 9 into 36 into 16 into 8 divided by 2 into 8 into 2 ठीक है तो अब यह चीज़ होगे है हमारी अब हम क्या करेंगे कि हम इसको further simplify करेंगे तो 8 से 8 cancel out हो जाएगा ठीक है और 2 से यह 16 करेंगे तो 8 times जाएगा और 2 से एक बार और करेंगे तो यह 4 times जाएगा ठीक है अब further हम इसको simplify करना चाहें तो कैसे करेंगे तो जो value बची है 9 into 36 into 4 और आप देख पाएंगे कि 9 स्क्वार रूट होता है वो क्या होता है 3 होता है 36 का क्या होता है 6 होता है और 4 का क्या होता है 2 होता है तो 16 2 जा 12 12 3 जा 36 value आएगे तो option 2 36 सही है हुआ